Online white board, screen recording software से लेकर वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर तक, हर वो चीज़ जो आपकी टीचिंग वीडियोस बनाने में हेल्प करती है और फ्री में अवेलेबल है, वो आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। Hello everyone, this is Nidhi और आज हम बात करेंगे कैसे आप लैपटॉप पर बिना अपना फेस दिखाए टीचिंग वीडियोस बना सकते हैं कुछ बेसिक सॉफ्टवेयर और इक्विपमेंट की हेल्प से। अब क्योंकि बिना फेस शो किए वीडियोस बनाना है तो आपको लाइट्स, Webcam, Tripod ये सब लेने की ज़रूरत नहीं है, तो इससे जो पैसा सेव होगा उसे आप इन्वेस्ट कर सकते हैं एक अच्छी क्वालिटी का Mic खरीदने में। अच्छी ऑडियो क्वालिटी चाहिए तो मैं आपको सजेस्ट करूंगी इनमें से आप कोई भी Mic ले सकते हैं, या फिर आपके पास ऑलरेडी जो Mic है उसका क्वालिटी अगर अच्छा है तो आप उसे ही कंटिन्यू करिए। इस वीडियो को हमने दो कैटेगरीज में डिवाइड किया है, एक है टीचिंग वीडियोस को रिकॉर्ड करना और दूसरा है लाइव क्लास। अब जो दूसरी कैटेगरी है लाइव क्लास वाली, उसको हम अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे और आज के इस वीडियो में हम फोकस करेंगे फर्स्ट कैटेगरी में, जिसमें हम देखेंगे कैसे हम टीचिंग वीडियोस को रिकॉर्ड कर सकते हैं बिना अपना फेस शो किए। अब टीचिंग वीडियोस आपको यदि रिकॉर्ड करना है तो उसके लिए कुछ रिक्वायरमेंट्स होंगी, जिसमें सबसे पहली रिक्वायरमेंट है आपकी ऑनलाइन व्हाइट बोर्ड की, जिस पर आप चीज़ों को लिखकर एक्सप्लेन करेंगे। दूसरी चीज़, जो भी आप व्हाइट बोर्ड पर लिख रहे हैं उसको रिकॉर्ड करने के लिए आपको ज़रूरत पड़ेगी एक स्क्रीन रिकॉर्डिंग सॉफ्टवेयर की। अब वीडियो को आपने जब रिकॉर्ड कर लिया है, उसमें अगर कुछ भी चेंजेस करना है तो हमें तीसरी चीज़ की यहाँ पर रिक्वायरमेंट होगी, जो है हमारा वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर। अब यहाँ पर हम जो भी ऑप्शंस एक्सप्लोर करेंगे वो सभी बहुत ही सिंपल, ईजी टू यूज़ और फ्रीली अवेलेबल हैं। व्हाइट बोर्ड की अगर हम बात करें तो आप यहाँ पर पावर पॉइंट यूज़ कर सकते हैं, वन नोट यूज़ कर सकते हैं, या फिर ओपन बोर्ड हुआ, आई पी वो एनोटेटर हुआ, माई व्यू बोर्ड, जैम बोर्ड या कोई और व्हाइट बोर्ड भी आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। ध्यान इतना देना है, जो भी व्हाइट बोर्ड आप सिलेक्ट करें, ये नहीं देखना कि उसमें कितने सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं, बल्कि फोकस आपका इस चीज़ पर होना चाहिए कि उस व्हाइट बोर्ड को आप कितनी सुविधा से यूज़ कर पा रहे हैं अपने लेक्चर्स को डिलीवर करने के लिए, क्लासेस लेने के लिए। इनमें से ज़्यादातर व्हाइट बोर्ड्स पर मैंने ऑलरेडी वीडियोस क्रिएट किए हैं, उन सभी वीडियोस की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे मिल जाएगी। अब व्हाइट बोर्ड सेलेक्ट करने के बाद जो नेक्स्ट चीज़ आपको सेलेक्ट करनी है वो है एक स्क्रीन रिकॉर्डिंग सॉफ्टवेयर, जिसके लिए आप चाहें तो इनमें से कोई भी ऑप्शन ट्राई आउट कर सकते हैं। स्क्रीन रिकॉर्डिंग के लिए कुछ सेटिंग्स का आपको ध्यान रखना है, जैसे कि जो रेजोल्यूशन है, अगर आप यूट्यूब के लिए वीडियोस बना रहे हैं तो उसके लिए कम से कम आप 720 पिक्सल या 1080 पिक्सल ये रेजोल्यूशन सेट करिए। फ्रेम्स पर सेकेंड आपको 30 सेलेक्ट करना है। अब इसके बाद जो आपका Mic है उसको आपको कनेक्ट करना है और रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर देना है। और ऑडियो वाले ऑप्शन में, ऑडियो इनपुट ऑप्शन में आपको जो भी Mic आप यूज़ कर रहे हैं उसको आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। वीडियो रिकॉर्डिंग के बाद बारी आती है वीडियो एडिटिंग की।
जिसके लिए आप चाहें तो इनमें से कोई भी वीडियो एडिटर यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि OpenShot, Shotcut, DaVinci Resolve, VSDC editor, Blender, HitFilm Express. और ये सारे वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर्स फ्री में अवेलेबल हैं, आपको किसी को भी परचेज करने की ज़रूरत नहीं है। अब ये सभी स्टेप्स कंप्लीट होने के बाद जो आपका वीडियो है, आप उसे चाहें तो या तो यूट्यूब पर अपलोड कर सकते हैं जनरल ऑडियंस के लिए, और अगर आपके पास कुछ स्टूडेंट्स हैं और आप अपने वीडियोस को सिक्योरली पब्लिश करना चाहते हैं तो आप ज्ञान, लर्नेस्ट, पेंसिल जैसे प्लेटफॉर्म्स को यूज़ कर सकते हैं, जहां आपको एन्क्रिप्शन की सुविधा मिलती है। तो इस तरह से कुछ बेसिक सॉफ्टवेयर्स की हेल्प से आप बड़ी ही आसानी से टीचिंग वीडियोस बना सकते हैं, वीडियोस में अपना फेस दिखाए बिना। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। जाते जाते वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much for watching. I will see you in the next video.